Hey everyone, good morning, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो यहाँ पर मेरी मॉर्निंग हो चुकी है और मैं नहा के बस सीधा सीधा किचन में आ चुकी हूँ। और अभी बता दूँ तो नौ बजे का टाइम हो रहा है। उठ, सो के उठी थी साढ़े आठ बजे और अभी जो है आ, मैगी बनाना है क्योंकि घर में बच्चे भी हैं तो सबको मैगी खानी है। तो मैं यहाँ पर मैगी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने दूध बॉयल किया और और अभी का जो बॉटल है ना उसको मैंने साफ़ किया और उसके बाद उनको मुझे दूध देना है क्योंकि अभी जब से वो सो के उठा ना काम के चक्कर में मैंने उसको दूध भी नहीं दिया है। तो बस उसको दूध दे देंगे और उसके बाद फटाफट इन लोग की मैगी बना देंगे और उसके बाद फिर खाना वाना बनेगा। बहुत ताम जाम रहता है, पूरा दिन इसी में लगे रहो, सच में समझ नहीं आता है। हाउस वाइफ की लाइफ हमें लगता है बस ऐसी ही है। तो सुबह नौ बजे से बारह एक बजे तक मेरा ये काम जो है ना ख़त्म नहीं होने वाला है, कंटिन्यू चलने वाला है। और अभी मुझे खाना पूरा बनाना पड़ेगा। वैसे क्या होता था, नाश्ता बन जाता था, फिर शाम को मैं सीधा खाना बनाती थी। लेकिन अभी जब से मेहमान वगैरह आए ना तब से नाश्ता बनाओ, खाना बनाओ, फिर बहुत तामझाम हो जाता है, तो पूरा दिन इसी में निकल जाता है। और ब्लॉग्स भी सही से नहीं बन पा रहा है। जहाँ मुझे टाइम मिलता है आ, कैमरा रखने का, बस वहीं मैं <laughs> अपना कैमरा रख देती हूँ क्योंकि स्टैंड वगैरह लगाने में ना थोड़ी सी दिक्कत होती है, फिर किसी को पता भी नहीं है वीडियो वगैरह के बारे में और मैं बताना भी नहीं चाहती हूँ और मैं अपना काम रोकना भी नहीं चाहती हूँ। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, सभी के साथ मैनेज करना पड़ रहा है। बस यहाँ पर मसाला वगैरह मैंने डाल दिया है, बस मैगी मैगी डालनी है। पहले अभी को दूध देकर आते हैं क्योंकि वो बहुत देर से इंतज़ार कर रहा है और अभी बहुत तेज़ रोने लगेगा तो मुझे सारा काम बंद करके जाना पड़ेगा। तो उसको दूध दे के आते हैं और उसके बाद फिर जो है अपना काम करते हैं। और यहाँ पर उसको दूध देकर मैं आ चुकी हूँ। मैगी देखिए, गर्मा गर्म मैगी मेरी बन चुकी है बेटो। और यहाँ पर मैंने डाल दिया है धनिया पत्ता और बस मैगी कितनी यम्मी दिख रही है ना। पतिदेव को मटर वाली मैगी बहुत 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 ज़्यादा पसंद है और मेरे यहाँ बॉयल मैगी बहुत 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 कम ही बनती है। अभी मुझे कुछ समझ में ना आए ना कि मुझे बनाना क्या है तो मैं अभी के लिए उबली हुई मैगी बना देती हूँ, नहीं तो सेम यही वाली मैगी बनती है। और मैंने मसाले बहुत कम डाले हैं और पतिदेव बनाते हैं ना तो थोड़ा ज़्यादा मसाला डालते हैं क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा मसाले वाली पसंद है। साथ में यहाँ पर मैंने चाय बना दी है, फटाफट मैगी निकाल के सबको दे देंगे और उसके बाद मैं भी बैठकर चैन से दो मिनट के लिए खाऊंगी, फटाफट खाऊंगी क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं आराम से खा लूँ। एक तरफ मैं दाल चढ़ा दूँगी और एक तरफ मुझे आलू गोभी की सूखी सब्जी बनानी है, चावल रोटी बस इतना, और दही रखा है तो रायता वगैरह बन जाएगा। बस खाना मेरा जो है ना कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन कहने में बहुत आसान लग रहा है और भी बनाने में ना कम से कम एक डेढ़ घंटा तो लग ही जाएगा क्योंकि अभी सब्जी वगैरह कट करनी है, बहुत ताम झाम रहता है, वो सारा कुछ करना पड़ेगा, उसके बाद फिर कहीं जाके बनेगा। तो चलिए फिर मैगी मैगी चाय इन लोग को पहुंचा के आते हैं और फिर मिलते हैं आप लोगों से।
कंटिन्यू मैं आप लोगों से बात इसलिए करती हूँ क्योंकि कुछ लोग को म्यूज़िक नहीं पसंद है और कुछ लोग कहते हैं प्लीज़ बीच बीच में म्यूज़िक लगा दिया करिए क्योंकि आप कब तक बोलेंगी, आपका मुंह दर्द होने लगता है। तो चलो कम से कम आप मेरा दर्द समझ सकते हैं और समझते भी हैं, उसके लिए थैंक यू सो मच। और अभी मैं जा रही हूँ मैगी खाने, मैंने सबको दे दिया है, मैं बोल भी नहीं सकती तो मैं बस ऐसे ही आपको दिखा रही हूँ। मैं लास्ट में बताऊँगी कौन आया था क्या कैसे, बाद में बताऊँगी।
यहाँ पर माँ बेटे लेटे हुए हैं। बच्चा मेरा कुर्ती बेटा वो गंदे हो जा रही हो तुम।
तो अभी मेरा सारा काम हो चुका है और अभी हो रहा है रात का टाइम, तो <laughs> इनकी इधर मस्ती चल रही है और मैंने सोचा इस ब्लॉग का जो है एंड कर देते हैं क्योंकि मेरी तबीयत ना इतनी ज़्यादा ख़राब चल रही है कि मैं ब्लॉग्स भी नहीं बना पा रही हूँ, ना ही मैं अपलोड कर पा रही हूँ, ना ही मैं बना पा रही हूँ। और बस छोटे-छोटे मैं ब्लॉग बना रही हूँ इस टाइम पर। तो मैंने देखा ये ब्लॉग इनकम्प्लीट था तो मैंने सोचा कंप्लीट करते हैं। और ये न्यू वाला चश्मा आ गया है मेरे लिए, जिसकी कवर अभी ने कहीं इधर उधर फेंक दी होगी क्योंकि अभी जो है ना ये फ्रेम वगैरह सारा तोड़ दिया था, तो पतिदेव ये वाला लेकर आए हैं। ये, ये भी अच्छा लग रहा है। और अच्छा लगने की बात नहीं है, सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है ना आँखें जो है ना दर्द होने लगती हैं। ब्लॉग्स वगैरह एडिटिंग करो, वीडियो वगैरह बनाओ तो थोड़ी सी जो है ना दिक्कत हो जाती है। तो बस चलिए फिर यही था मेरा आज का ब्लॉग। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगी होगी ना तो प्लीज़ लाइक करके ही जाइएगा और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो का एंड करते हैं और प्लीज़ सपोर्ट करिए, आपके सपोर्ट की मुझे बहुत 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 ज़रूरत है, बस और कुछ नहीं कह सकती मैं। तो चलिए फिर bye bye, thanks for watching, love you all.